सिलिगुडी का एक नीजी हॉस्पिटल फिर हुआ बदनाम मरे हुए मरीज को जिन्दा बता कर तीन दिनों तक परिजनों से एट रहे थे पैसा मरीज के परिजनों ने हॉस्पिटल पर लगाया गंभीर आरोप अपनी बोलन की एक घंटा बादे घंटा मोदे बोडी पुरा टाइट होवे की सिलिगुरी में तीन दिन पहले मरे हुए मरीज को जिन्दा बता कर परिजनों से पैसा ठगने का आरोप सिलिगुरी के एक नीजी हॉस्पिटल पर लगा। मरीज के परिजनों का आरोप है कि सिलिगुरी के हिलकाड रोड इसित एक नीजी हॉस्पिटल में आठ जन्वरी को एक महिला मरीज को भरती कराया गया था। मिली जानकारी के अनुसार मरीज के सिर पर चोट लगने से काफी खून बै गया था और उसके सिर में खून जमा हो गया था। जिस कारण हॉस्पिटल के डॉक्टर्स और अधिकारियों द्वारा परिजनों को मरीज का सिटी स्कैन कराने को कहा गया। सिटी स्कैन कराने के बाद डॉक्टरों ने मरीज के परिजानों को बताया कि मरीज का जल्द से जल्द ऑपरेशन करना होगा वरना उसकी जान जा सकती है मरीज के परिवार वालों को ऑपरेशन के लिए 80,000 रुपए का भुकतान करने को कहा गया साथ ही हॉस्पिटल के तरफ से परिजनों को साफ तौर पर बताया गया ओप्रेशन और दवाद दोनों को मिला कर ही उनसे अच्सी हजार का दुखतान करवाया जाएगा इसके बाद हॉस्पिटल दौरा मरीज के परिजनों से ऑपरेशन के लिए कुछ जरूरी काख्यात पर हस्ताक्षर ले लिया गया गटना के तीन दिन बाद हॉस्पिटल के आर analog ने मरीज के परिजनों को बताया कि आपका पेसेंट तीन दिन पहले ही मर चुका है वहीं परिजनों का आरोप है कि उन्हें तीन दिनों तक उनके मरीज से मिलने नहीं दिया गया क्योंकि वह आठ जन्वरी की रात ही मर चुकी थी इतने दिनों तक हॉस्पिटल द्वारा या बात परिजनों से छिपा कर उनसे पैसा ठगा जा रहा था और आज तीन दिन बाद हॉस्पिटल के द्वारा परिजनों को फोन कर बताया गया आपकी मरीज मर चुकी है साथ ही अब 80,000 रुपए के बिल जिसमें दवा का पैसा भी शामिल था उसके लिए अब परिजनों को 40,000 रुपए अलग से बुकतान करने को कहा गया है हाला कि इस मामले में हॉस्पिटल अधिकारियों की ओर से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है आईए सुनते हैं इस पूरी घटना को लेकर मरीज के परिजनों का क्या कहना है आई ग्रेन एमरेट हुआ है शिपी स्केन करवाया है शिपी स्केन करवाने का बाद नहीं बहुत है उमिडिटी इनका उपरेशन करना पड़ेगा ने तो तेसन अबर सकता है वह ले ठीके सब के आपका उटी दवाई खर्चा जो लगिया इसमें आपका आज आएगा आप लोग इसमें क्या बोले थे नर्सिकों को सब्सक्राइब आपको यह बोला था आपको यह बोला था आपका इस से 25,000 का केस्ट करवा दिया है क्या अगर हो भी क्या हो तो इमेटेटली होता है क्या पेशन को ने थेजिया देता है उसको वह साने में 24 गंडा लगे वेट आताना डिए पेशन को खतन था क्या हो इसमें आए गा यह बोलते हैं जाने लगए तो भी बोलते हैं कि पेस्न को तो दाइ देना पड़े का पेस्न सो आपको दाइनोग दिदिय थै कि आम लोग यह饮 पर देना पड़े जीन को दाइधकर जागक फर nich नहीं दान को पाइसा के लिए अजल मरत पैसा दें तर तप आप लोग को नर्सिंगों से कब बताया गया था कि आपका प्रेसंद नहीं है हाला कि आप बता रहे हैं कि तीन दिन पहले आपका प्रेसंद खतम हो चुका था आप लोग को मिलने नहीं दिया था प्रेसंद से आपका आरोब क्या है सिलिगुरी के नीजी होस्पिटल से आई दिन इस तरह के गंभीर आरोब सामने आते है कब तक इस तरह से आम लोगों को इन नीजी होस्पिटलों में लूटा जाएगा एक तरफ जहां लोग अपनी जान गवा देते हैं वहीं इन होस्पिटलों में जान गवाने वाले मरीजों के परिजनों से पैसा लूटा जाता है आखीर इस मामले में प्रसासन कोई कारवाई क्यों नहीं कर रही है क्या प्रशासन ऐसे मामलों को देख कर भी अंदेखा कर रही है क्या सिलिगुडी के नीची होस्पिटलों से लोगों का भरोसा यूही उठता रहेगा कब कारवाई करेगी प्रशासन रहेगा, मैं भी खरीदूगा ज coding, नगालंड रियर रहिग सकती है यह ठिकेट आपके सपनों को शाकार कर सकती है और वो भी सिर्शे रुपिय मैं नगालंड रियर रह सकती है घर घर रही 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 रहीद मीडा़ना new च mega for Christmas and New Year. For more details, visit your nearest Damro showroom or DamroIndia.com Damro, internationally trusted furniture. Damro, internationally trusted furniture. Ready-made school uniform स्रीशंकर स्टोर्ज योड़ा विश्वास के नाम. एक्दम रिजनेबल प्राइस माँ प्लब धुनेचा. Ready-made school uniform neckties, belts, socks, stocking, sweater, blazer, gems t-shirt, track suit, body warmer, inner, swan, chadar, school bag, shoes. KBS uniform अबिलेबल. अज्जे यामनो होज, स्रीशंकर स्टोर्ज माँ स्रीशंकर स्टोर्ज जो काई पनी पाहुंदाईना, तेउ खाली यामत्ताई पाहिंचा. मिस्स के साथ वेकेशन, लो मुथूट फाइनस गोल लोन, भरोसा इंडिया का, भरोसा इंडिया का. मुथूट फाइनस, भारत का नंबर वन, सबसे भरोसे मन, फाइनशिल सर्विसेस ब्रैंड. गोल लोन के लिए अभी कॉल करें, 1-800-313-1212.